हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे और आप सभी की पढ़ाई भी बेहतर ढंग से चल रही होगी। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे Class-11th Biology NCERT में आज एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो कि है खुला एवं बंद परिसंचरण तंत्र में अंतर, यानी ओपन सिस्टम जो होता है, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम और क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम के मध्य डिफरेंस देखेंगे। तो आइए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए यदि हम बात करें खुला यानी कि ओपन सर्कुलेशन यानी कि परिसंचरण तंत्र की, तो देखिए खुला परिसंचरण तंत्र एक साइड हमारा है और दूसरी साइड है हमारा क्लोज्ड रिस्पायरेट क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम यानी कि बंद परिसंचरण तंत्र। तो देखिए खुला परिसंचरण तंत्र जो होता है इसमें यदि हम देखें तो इनमें पहला डिफरेंस क्या है कि यह बेसिकली अकशेरुकी जंतुओं में पाया जाता है, यानी खुला परिसंचरण तंत्र जो होता है यह जो है मुख्य रूप से अकशेरुकी जंतुओं में पाया जाता है, यानी इनवर्टिब्रेट्स जो होते हैं उनमें पाया जाता है। मुख्य रूप से किसमें पाया जाता है? अकशेरुकी जंतुओं में पाया जाता है। वहीं जो बंद सर्कुलेटरी सिस्टम है यानी कि बंद परिसंचरण तंत्र है, यह कुछ अकशेरुकी एवं सभी कशेरुकीय जंतुओं में पाया जाता है, यानी कुछ ही अकशेरुकी जंतुओं में पाया जाता है, लेकिन पूरे के पूरे जो कशेरुकी जंतु होते हैं उनमें बंद परिसंचरण तंत्र जो है वो पाया जाता है। दूसरा डिफरेंस है कि इनमें जो रुधिर होता है, रुधिर कम दाब के साथ बहता है, यानी जो रक्त होता है इसमें कम दाब के साथ बहता है, यानी प्रेशर जो है दाब का इसमें कम होता है। वहीं बंद परिसंचरण तंत्र में क्या होता है कि इसमें जो रुधिर होता है या ब्लड है वह अधिक दाब के साथ बहता है। बंद परिसंचरण तंत्र में जो रुधिर होता है यह अधिक दाब के साथ बहता है। अगला डिफरेंस है इनमें, इसमें अंगों में बहने वाले रुधिर की जो मात्रा होती है वो नियंत्रित नहीं होती है, यानी इसमें किसी भी प्रकार से जो ब्लड होती है इसकी मात्रा बिल्कुल भी कंट्रोल में या नियंत्रित में नहीं होती है। लेकिन यदि हम बात करें बंद परिसंचरण तंत्र की, तो इसमें अंगों में जो बहने वाले रुधिर की मात्रा होती है वो बिल्कुल नियंत्रित होती है। अगला डिफरेंस है इनमें कि इनमें जो रुधिर होती है तो इसमें रुधिर जो होती है वो जीवित कोशिकाओं के चारों ओर उपस्थित खुले स्थानों में प्रवाहित होता है, यानी जो रुधिर होता है चारों ओर जो कोशिकाएं स्थित है उनके चारों ओर खुले स्थानों में रुधिर जो है वो प्रवाहित होता है। वहीं यदि हम बंद सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें या क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम की, तो इसमें रुधिर जो होता है वो हमेशा रुधिर वाहिनियों में ही प्रवाहित होता है। रुधिर जो है इनमें रुधिर वाहिनियों के माध्यम से ही हमेशा प्रवाहित होता है, किसमें? बंद परिसंचरण तंत्र में। अगला डिफरेंस है इनमें कि इसमें जो पदार्थ का आदान प्रदान होता है वो सीधे रुधिर एवं शारीरिक कोशिकाओं के मध्य होता है। जो खुला परिसंचरण तंत्र होता है इनमें जो पदार्थों का आदान प्रदान होता है वो सीधे रुधिर एवं शारीरिक कोशिकाओं के मध्य होता है, यानी जो आदान प्रदान होता है वो सीधे डायरेक्ट रुधिर के माध्यम से या शारीरिक कोशिकाओं के मध्य होता है।
वहीं यदि बंद परिसंचरण तंत्र की बात करें तो इसमें पदार्थों का जो आदान प्रदान होता है वो ऊतक द्रव के माध्यम से होता है। किसके माध्यम से? ऊतक द्रव के माध्यम से होता है। अगला डिफरेंस है इनमें कि इसमें कोशिकाओं का निर्माण नहीं होता है। यह महत्वपूर्ण डिफरेंस है कि जो खुला परिसंचरण तंत्र होता है यानी कि ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, इनमें कोशिकाओं का निर्माण नहीं होता, यानी सेल का फॉर्मेशन किसी भी प्रकार से नहीं होता है। लेकिन जो बंद परिसंचरण तंत्र है इसमें रुधिर जो है, रुधिर वाहिकाओं के अंदर कोशिकाओं का निर्माण भी करती है। इसमें जो रुधिर वाहिकाएं होती है ये अंगों के अंदर कोशिकाओं का निर्माण भी करती है। अगला डिफरेंस है कि इसमें जो रुधिर होती है, रुधिर जो होता है वो हीमोसील में भरा रहता है। यदि हम बात करें खुला परिसंचरण तंत्र की तो इनमें जो रुधिर होती है वो हीमोसील कैविटी में भरी रहती है। वहीं यदि हम बात करें बंद परिसंचरण तंत्र की तो इसमें हीमोसील का क्या होता है, अभाव होता है। इनमें किसी प्रकार की हीमोसील कैविटी या गुहा नहीं पाई जाती है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट कीजिएगा, साथ ही साथ दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।